मैंने कहा चलो तुमको थोड़ा सा बगिया टहला देते हैं। और
जय ले अल्ली वाह जाओ भैया मैं बात एक ना रह जाई।
Hello दोस्तों, गुड मॉर्निंग, नमस्ते। कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे, मज़े में होंगे। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे न्यू ब्लॉग में। तो दोस्तों, कल का ब्लॉग जहाँ से ख़त्म किया था वहीं से ब्लॉग की फिर से शुरुआत कर दी है। तो यहाँ पर अब हमारी नंदद जी आरोही के पापा के राखी बांध रही हैं, क्योंकि इनकी तो तबीयत ही नहीं सुबह से ठीक है, तो ये तो लेटे हुए थे। तो अभी इन्होंने नहाया है और नहाने के बाद में थोड़ा सा अब तबीयत ठीक है इतने टाइम। तो लगभग दो बजे का टाइम था, तो इतने टाइम आरोही के पापा ने राखी बंधवाई थी और आरोही भी राखी लिए हुए खड़ी है कि हम भी पापा के राखी बांधेंगे। तो वैसे तो हमारे यहाँ पापा के भी राखी बांध दी जाती है, क्योंकि जो बहन और भाई का रिश्ता होता है वो अलग होता है, और जब पापा के राखी बांधने वाला कोई नहीं होता है तो हम लोगों ने भी अपने पापा के राखी बांधी है, सिर्फ रुचना नहीं लगाते हैं। तो आरोही जिद कर रही थी, तो मैंने कहा बांध देना पापा के भी राखी। और ये इस वजह से बोल रही थी क्योंकि पापा से पैसे मिलेंगे।
तो दोस्तों इधर हम बगिया आए हैं, आरोही भी साथ में आई है। तो आज हम अपने मायके नहीं जा पाए हैं रक्षाबंधन पर। वैसे तो हम तैयार हो गए थे, दो तीन दिन से हम तैयारी कर रहे हैं कि जाएंगे रक्षाबंधन पर। और आज आरोही के पापा की तबीयत नहीं ठीक है, तो उनको कल से ही बुखार था, लेकिन वो बोल रहे थे कि लेकर चलेंगे, जब तबीयत हल्की हो जाएगी तो लेकर चलेंगे। और कल उन्होंने दवाई भी ली थी, तो हम तैयार भी हो चुके थे क्योंकि बोल रहे थे कि तैयार हो जाओ। और आरोही को तो मैंने सुबह से ही तैयार कर दिया था। और सबसे ज़्यादा आरोही बोल रही थी कि मम्मा नानी के घर चलो, तो आरोही बहुत ज़्यादा उदास भी है आज, अभी भी जो है ना कि बोल रही है कि चलो चलो। तो इधर हम इसको फिर बगिया लेकर आए हैं। मैंने कहा चलो तुमको थोड़ा सा बगिया टहला देते हैं। और हम भी तैयार हो गए थे, बस कपड़े पहनने के लिए बाकी रह गए थे। तो इतने टाइम अभी आरोही के पापा बिल्कुल अभी गए हैं घर से दवाई लेने के लिए फिर से। तो दवाई जो है ना कि कुछ इस तरीके की दवाई थी, जैसे है ना कि दवाई का असर जब तक था तब तक बुखार सही था, उसके बाद में फिर से बुखार आ गया है उनको। तो फिर हम लोगों ने जाना कैंसिल कर दिया है। और अभी भी टाइम है कि अगर जाएं तो अभी भी पहुंच जाएंगे, लेकिन अब नहीं जाएंगे क्योंकि तबीयत उनकी बिल्कुल भी ठीक नहीं है। और आरोही यहाँ पर मिट्टी खेल रही है, तो हमें भी थोड़ा सा अच्छा नहीं लग रहा है क्योंकि पहले से तैयारी कर रहे थे कि जाएंगे। अब देखते हैं कि कब पहुंच पाते हैं। और इतने टाइम गर्मी बहुत ज़्यादा हो गई है। हमारे यहाँ आज के दिन भुजरिया का भी त्यौहार होता है, तो आप सभी को दिखाएंगे। जब सभी लोग जाएंगे भुजरिया डालने के लिए तब आप सभी को दिखाएंगे।
ये यहाँ पर आरोही चूड़ी से मिट्टी खेल रही है।
आरोही यहाँ पर मिट्टी खेल रही है, तो हम इसे बोल रहे थे कि मिट्टी मत खेलो, घर पर चलते हैं, क्योंकि यहाँ पर लग रहे थे बहुत ज़्यादा मच्छर।
इधर भैंस चारा खा रही है। आज थोड़ी सी मिट्टी यहाँ पर पापा ने डाली है, क्योंकि कीच हो गई थी जहाँ पर हमारे जानवर बंध रहे थे, तो थोड़ी थोड़ी मिट्टी डाली है खूंटा के पास में।
इन दिनों में बगिया में बहुत ज़्यादा मच्छर लगते हैं। ज़रा सी देर के लिए हम रुके थे बगिया में, तो इतना ज़्यादा मच्छरों ने हमें खा लिया था कि ज़रा सी देर में ही फफोका पड़ गए थे हाथों में।
और बादल भी आ गए हैं, इसी वजह से गर्मी है, बारिश होने वाली है।
तो उसके बाद में हम घर पर बस तुरंत से चले आए थे। और इधर अब तैयारी होने लगी है भुजरिया की। तो हमारे यहाँ रात के समय में लगभग छः साढ़े छः बजे के टाइम सभी लोग जाते हैं भुजरिया डालने के लिए। सभी लोग नहीं, बस बेटियाँ जाती हैं। और यही जो रीत होती है यहाँ की, ये हमें थोड़ी सी सही नहीं लगी, क्योंकि हम भी जाना चाहते थे। हम ना तो मायके जा पाए हैं तो कुछ अच्छा भी नहीं लग रहा था आज, तो मैंने कहा हम भी चलते हैं। लेकिन यहाँ पर फिर सभी ने कहा कि नहीं, यहाँ पर बहुएँ या जो है ना कि औरतें नहीं जाती हैं। तो मैंने कहा चलो कोई बात नहीं, क्योंकि अगर हम जाएंगे तो कोई ना कोई कुछ बोलने लगे फिर अच्छा नहीं लगता है। तो सिर्फ बेटियां ही जा रही हैं, चाहे कितनी भी उम्र हो बेटियों की, बेटियां ही जाएंगी। तो सभी लोग निकल पड़े हैं अपने अपने घर से भुजरिया लेकर। और ये भुजरिया आप सभी को दिखाया था, जो है ना कि नाग पंचमी वाले दिन ही बोई जाती हैं और काफ़ी बड़ी हो गई हैं। कुछ लोगों की तो भुजरिया बंदरों ने खा ली हैं, लेकिन कुछ लोगों की अच्छी हैं। हमारे यहाँ भी बहुत ही अच्छी भुजरिया जमी है। एक बार बंदर ने पलट दी थी, लेकिन फिर भी अच्छे से जम गई हैं और तैयार भी हो गई हैं। और यहाँ पर ये लोग खड़े हैं, बस एक दूसरे का इंतज़ार कर रहे हैं कि कितने टाइम सभी लोग निकलें। और एक दो यहाँ पर मैंने फ़ोटो भी ली थी, वो आप सभी के साथ में शेयर भी की थी। एक फ़ोटो बहुत पहले की थी, वो भी आप सभी के साथ में शेयर की थी। और आज जो है ना कि रक्षाबंधन वाले दिन की भी आप सभी के साथ में फ़ोटो शेयर की थी।
हम्म ले जाओ बना लो तो जाओ मोहन तो
और आप सभी का रक्षाबंधन का त्यौहार और भुजरिया का त्यौहार कैसा रहा कमेंट में ज़रूर बताना। और क्या-क्या रक्षाबंधन पर आप सभी को गिफ्ट मिला है वो भी बताना।
अल्ली वाह जाओ कोई बात ही ना रही
हमारा तो रक्षाबंधन का त्यौहार अच्छा नहीं रहा है, क्योंकि बहुत ज़्यादा दुखी मन था हमारा। और काफ़ी दिनों से हम बोल रहे थे आरोही के पापा से कि रक्षाबंधन पर चलेंगे, आप सभी से भी मैंने बताया था, लेकिन हमें बिल्कुल भी आज के दिन अच्छा नहीं लग रहा था।
तुम डरिए पीड़ित कले ले आए। अरे वो तो आई
और आरोही को फिर मैंने भेज दिया था, क्योंकि आरोही भी जो है ना कि थोड़ा सा उदास थी।
कैमरा पीछे चल रहा है। आप लोगों के
और ये क्लिप हमारी नंदद जी लेकर आई हैं, बनाकर लाई हैं, तो मैंने इनसे बोल दिया था कि वहाँ का थोड़ा सा दिखा देना कि किस तरीके से हमारे यहाँ भी भुजरिया का त्यौहार होता है।
तीर तेल वाले हैं आए। अरे छपरा जोदरी लहंगा पहन के आए। भाई फ़ोटो खींचती हैं यही कहती हैं।
और ये सभी लोग जा रहे हैं ताल के पास में। और वैसे ताल तो इन दिनों में हमारे यहाँ काफ़ी भर चुका है, तो छोटे-छोटे बच्चे भी जाते हैं, जो कि लड़कियाँ बेटियाँ जाती हैं छोटी-छोटी। तो ताल के बहुत ही दूरी पर ये लोग, इन लोगों ने भुजरिया डाली थी, वहाँ पर पास में नहीं गए थे। पास में डर रहता है कहीं पैर ना फिसल जाए, तो दूरी से ही यहीं पर भुजरिया डाल दी थी। तो यहाँ पर ये सभी लोग खड़े हैं, जो हमारे गांव की सभी बेटियां हैं। और यहाँ पर काफ़ी भीड़ हो गई थी। और हमारी नंदद जी ये क्लिप लेकर आई थी, तो हमें भी देखकर बड़ा ही अच्छा लगा।
कि हम भी जाते तो देखते, थोड़ा बहुत मन वैसा होता, खुश होते, लेकिन यहाँ पर बहुएँ या औरतें नहीं जाती हैं तो हम भी कुछ नया नहीं कर सकते हैं, क्योंकि जो जहाँ की जैसी रीति रिवाज होती हैं उसी तरीके से हमें चलना पड़ता है। तो हमारी नंदद जी ने भुजरिया डाल दी हैं, ये सभी लोग जा रहे हैं अब घर को। और जो है ना कि ये नहीं है कि सभी लोग एक साथ में ही डालें, इतनी ये जो जो है ना कि सभी लोग हैं, बेटियां हमारे यहाँ की ये मोहल्ले की ही हैं और बाकी की जो गांव की और बाकी की लड़कियां हैं वो डाल चुकी थीं। तो हमारी ननद जी ये सारी बातें हमें बता रही थीं कि थोड़े ही लोग बचे थे, वही हम लोग साथ में भुजरिया डाली थी। और उसके बाद में घर आने के बाद में ये लोग इस तरीके से कान में भुजरिया लगाते हैं और इन लोगों के पैर छुए जाते हैं, पैसे दिए जाते हैं। तो इतने टाइम अभी आरोही के पापा पैसे नहीं दे रहे थे कि बाद में देंगे। और दीदी ने हमारे भुजरिया भी लगाई थी, क्योंकि सभी के लगाई जाती हैं, सभी लोग पैसे देते हैं जो लोग भुजरिया लगाते हैं। और इधर बड़ी अम्मा भी आ चुकी हैं, तो बड़ी अम्मा के भी इन लोगों ने भुजरिया लगा दी हैं। छोटे से लेकर बड़े जो भी लोग होते हैं उनके सभी के भुजरिया लगाई जाती हैं। और ये भुजरिया वहीं से लाई जाती हैं, ताल से। ताल के पास में जब डाली जाती हैं भुजरिया, उससे पहले ही निकाल ली जाती हैं, ये ये घर को लाई जाती हैं। और हाँ, जाने के पहले ये लोग झूला भी झुलाते हैं भुजरिया को। वो भी क्लिप हमारी नंदद जी ने आप सभी को नहीं दिखाया है, क्योंकि मैंने बोला था लेकिन उनको ध्यान नहीं रह गया था। और ये लोग गए थे पीछे वाले घर में, तो इस तरीके से भुजरिया लगाई जाती हैं, ये हमारे लगी हुई हैं। तो आप सभी बताना कि आप सभी के यहाँ ये भुजरिया का त्यौहार मनाया जाता है या फिर नहीं। अच्छा लगता है वैसे, लेकिन सभी लोग जाएं वहाँ पर तो और भी अच्छा लगे, क्योंकि जो गुड़िया का त्यौहार जिस तरीके से मनाया जाता है, सभी लोग जाते हैं, बड़े बूढ़े बुजुर्ग बच्चे सभी लोग जाते हैं। तो यहाँ पर वो चीज़ नहीं होती है। और यहाँ पर ये बच्चे आए थे शाम के टाइम में भुजरिया लगाने, काफ़ी टाइम हो चुका है। तो इन सभी को आरोही के पापा पैसे दे रहे हैं, क्योंकि पैसे पहले से ही तुड़वा कर रख लिए थे। तो जैसी जिसकी श्रद्धा होती है उसी हिसाब से पैसे दिए जाते हैं। और आरोही भी बहुत ज़्यादा इतने टाइम खुश थी। तो काफ़ी टाइम हो गया था और खाना वाना भी मैंने बना लिया था। और उसके बाद में आप सभी से हम मिले हैं दूसरे दिन सुबह के टाइम। तो आप सभी को हमारा प्यार भरा गुड मॉर्निंग। आज है बीस अगस्त, दिन है मंगलवार का और सुबह का समय हो रहा है। तो नहा चुके हैं और खाना चढ़ा दिया है। सब्जी हमारी पक रही है और चाय सभी लोग पी चुके हैं। इधर मैंने कहा आरोही को तैयार कर देते हैं, आरोही भी नहा चुकी है। आज मैंने इसके बाल नहीं धुले हैं, बस ऐसे ही नहला दिया है नीचे नीचे। और थोड़ा सा ये भी बोल रही थी कि मम्मा आज नहाएंगे नहीं, थोड़ी सी ठंडी लग रही है सुबह सुबह। और सुबह सुबह तो सही मौसम रहता है, लेकिन जब धूप निकलती है हल्की सी तब गर्मी हो जाती है। और कभी बारिश होती है, कभी तो हल्की धूप निकलती है, कभी बादल छाए रहते हैं, इस तरीके का मौसम रहता है। तो उसी वजह से इन दिनों में थोड़ी सी गर्मी हो जाती है। और यहाँ पर आरोही के बाल वाल खींच देते हैं।
थोड़ा बहुत चेहरे पर लगा देते हैं पाउडर आउडर वगैरह, क्योंकि लड़कियों को बहुत ज़्यादा शौक़ होती है और जो लड़के होते हैं उनको इतनी ज़्यादा शौक़ नहीं होती है कुछ भी चीज़ें लगाने की। और शाम के टाइम में तो आरोही ने बहुत सारी चीज़ें लगाई थी कि मम्मा ये लगाएंगे वो लगाएंगे, तो लड़कियों को बहुत ज़्यादा शौक़ होती है सभी चीज़ों की। और आरोही को मैंने दे दिया था खाने के लिए एक रसगुल्ला, तो वो खाकर फिर मैंने कहा चली जाना स्कूल और खाना बाद में हम भिजवा देंगे। और यहाँ पर हमारी सब्ज़ी बन रही है परवल आलू की सब्ज़ी, तो सब्ज़ी भी बस हमारी पक ही चुकी है। तब तक सब्ज़ी अभी पक रही थी, मैंने कहा थोड़े बहुत जो बर्तन पड़े हैं चाय नाश्ते के वो भी धुल कर रख देते हैं। और पानी अभी तो नहीं आया है, लेकिन पानी हमारे यहाँ अब पानी की दिक्कत नहीं होती है, रोज़ पानी आ जाता है तो बहुत ही आराम है, क्योंकि जब पानी होता है तो टेंशन सारी ख़त्म हो जाती है, भरना भी नहीं होता है बाहर से, और हमारा पानी भी रखा रहता है तो आराम से सभी काम हो जाते हैं। और वैसे हम लोग थोड़े बहुत काम जो होते हैं ना कि काम छोड़ देते हैं पानी की कमी की वजह से, लेकिन इन दिनों में अच्छे से पानी आ जाता है तो भरकर भी रख लेते हैं और सारे काम भी हो जाते हैं। तो यहाँ पर बस थोड़े से ही बर्तन थे, बर्तन धुल लिए हैं मैंने और अभी धुल कर डाल देंगे कपड़े, क्योंकि मैंने कहा साथ में कपड़े भी धुल देते हैं, अभी सब्जी पक ही रही है। बाद में रोटियां सेकेंगे, थोड़े से चावल भी बनाए थे, चावल गैस पर ही बना लिए थे और इधर लेकर आ लेकर आ चुके हैं कपड़े। तो ज़्यादा कपड़े नहीं हैं, बस थोड़े बहुत जो भी हैं वो धुल देंगे और बाकी के कपड़े बाद में धुल कर डाल देंगे। और आप सभी दोस्तों को तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। आप सभी बहुत प्यारे प्यारे कमेंट करते हो, हमें बहुत अच्छा लगता है। जो दोस्त हमारे कमेंट नहीं कर पाते हैं, हमारे ब्लॉग पर आते हैं, हमारे ब्लॉग को पसंद करते हैं, उनको भी तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। इसी तरह आप सब हमारे चैनल से जुड़े रहिएगा, अपना प्यार और सपोर्ट बनाए रखना। और एक हमारी दीदी जी ने कमेंट किया है कल वाले ब्लॉग में कि आपने कद्दू की सब्ज़ी किस तरीके से बनाई है। तो हमारे यहाँ दीदी इसी तरीके से सब्ज़ी बनाई जाती है जो कद्दू की सब्ज़ी हो। वैसे तो खड़ा भी बना सकते हैं, एक दो बार मैंने उस तरीके से भी बनाकर सब्ज़ी दिखाई है, लेकिन ज़्यादा सभी को पसंद इसी तरीके से आती है और हमें भी पसंद आती है। तो पहले कद्दू को उबाल लेते हैं, उसके बाद में नमक मिर्च डालकर फिर बाद में छौंका लगाते हैं, तो इस तरीके से ज़्यादा टेस्टी बनती है। और एक हमारी दीदी जी ने कमेंट किया था, कई दिन हो चुके हैं, तो वो दीदी बोल रही थी कि आप अमरूद की सब्ज़ी बनाओ, वो भी कद्दू की तरह। तो ज़रूर दीदी बनाएंगे, लेकिन इन दिनों की जो अमरूद है बहुत ही जो है ना कि कच्ची कच्ची रहती है और अच्छी भी नहीं है ज़्यादा। तो जब ठंड वाली अमरूद तैयार होगी तब हम बनाएंगे। और एक दो बार मैंने बनाई भी है अमरूद की सब्ज़ी, ऐसा नहीं है कि नहीं बनाई है। तो कुछ लोगों को पसंद आई थी, कुछ लोगों को नहीं पसंद आई थी, क्योंकि थोड़ी सी मीठी मीठी हो जाती है, तो इसी वजह से नहीं बनाते हैं। वैसे आप सभी के साथ में अब की बार ज़रूर शेयर करेंगे जब भी बनाएंगे। और यहाँ पर फैला देते हैं कपड़े, वैसे धूप तो नहीं है, बादल छाए हुए हैं चारों तरफ।
फिर भी मैंने कहा सुबह सुबह फैला देते हैं कपड़े। आज बारिश भी हुई थी, लेकिन ज़्यादा नहीं बारिश हुई थी, बस थोड़ी बहुत बारिश होती है इन दिनों में और बादल छाए रहते हैं। हल्की फुल्की धूप भी निकल आती है तो उसी की वजह से गर्मी बढ़ जाती है दोपहरी के समय में। और सब्ज़ी हमारी बन चुकी है, चावल भी बन चुके हैं और इधर सेंक लेते हैं रोटियाँ। तो आज मैंने कहा खड़े खड़े ही रोटियाँ सेंक लेते हैं और दो बार में मैंने रोटियाँ सेंकी थी, क्योंकि खड़े खड़े थोड़ी सी हालत ख़राब हो जाती है, पैरों में दर्द होने लगता है। और वैसे तो बैठकर सेंक लेते, लेकिन आज थोड़ा सा जो फर्श है वो बहुत ज़्यादा गीली ही थी। अभी बिल्कुल मैंने धुली थी तो गीली गीली लग रही थी, तो मैंने कहा चलो खड़े खड़े ही सेंक लेते हैं। थोड़ा ही आटा था तो दो बार में थोड़ी थोड़ी करके मैंने रोटियाँ सेंक ली थी। और यहाँ पर बस आधा आटा तो सेंक लिया था पहले ही, आधा बाद में। और इधर हमारी ननद जी तब तक खाना लगाने लगी हैं, सभी लोग आ गए हैं खाना खाने के लिए, तो मैंने कहा तब तक परोस दो खाना, सभी लोग खा लें और फिर जो भी काम रह जाएंगे थोड़े बहुत वो बाद में करते रहेंगे। तो खाना तो हमारे यहाँ सभी लोग जल्दी से ही खा लेते हैं, सभी को जल्दी से भूख लग जाती है, चाय नाश्ता कर लेते हैं, उसके बाद में खाना भी जल्दी से ही सभी लोग खाते हैं। और कहीं कहीं पर ऐसा होता है कि सभी लोग देरी से खाना खाते हैं, लेकिन हमारे यहाँ सभी लोग जल्दी ही खाना, जिस दिन भी बन नहीं पाता है खाना जल्दी से तो उस दिन सभी लोग बोलने भी लगते हैं कि जल्दी खाना बना लिया करो। और यहाँ पर हमारी ननद जी ने कल हमारे यहाँ दीदी वहाँ पर गई थी अपने मायके, तो थोड़े से रसगुल्ले मंगवाए थे जो कि सफ़ेद वाले, तो वही सभी लोग आज खा रहे थे। और थोड़ी सा थो, एक मैंने भी खाया था, तो उसी की वजह से हमारा थोड़ा सा गला ख़राब हो गया है। शायद आप सभी को लग भी रहा होगा कि गले में थोड़ी सी हमारे खराश हो गई है, क्योंकि इस समय जो मौसम चल रहा है वो कुछ ठीक नहीं चल रहा है, तो उसकी वजह से कुछ भी चीज़ें ऐसी वैसी खाओ तो कुछ ना कुछ दिक्कत हो जाती है। और बारिश इतने टाइम होने लगी है, बूंदें पड़ने लगी हैं, तो बुआ वहाँ पर मिट्टी साफ़ कर रही थी कि पानी निकलने के लिए, कि बारिश हो तो पानी आराम से निकल जाए। और उसी बीच मैंने यहाँ की सफाई कर दी थी और अब मैंने कहा पुताई कर देते हैं, काफ़ी टाइम भी हो चुका है। तो इन दिनों में हमारे काम काफ़ी टाइम तक होते रहते हैं, लगभग दो बज जाते हैं, किसी किसी दिन ढाई भी बज जाते हैं, क्योंकि आराम आराम करते हैं। और ननद जी आप सभी को बताया था कि अड्डे की कढ़ाई कर रही हैं, तो हम उन पर भी ज़्यादा नहीं कहते हैं। सुबह के टाइम वो करा कर काम जाती हैं, जो भी बाकी के रह जाते हैं वो धीरे धीरे हम फिर कर लेते हैं। और कुछ ऐसे काम भी नहीं रह जाते हैं, बस थोड़े बहुत हल्के फुल्के ही काम रहते हैं। और यहाँ पर आप सभी से हम मिले हैं शाम के लगभग साढ़े पाँच बजे के टाइम। तो बादल छाए हैं, उसकी वजह से लग रहा है कि थोड़ा सा अंधेरा सा लग रहा है। बादल बहुत तेज़ से आ चुके हैं। और यहाँ पर दीदी बैठी हैं, हमारी ननद जी हैं, और बुआ भी हैं। नंदद जी अड्डे की कढ़ाई करके आ चुकी हैं, इतने टाइम अड्डा बंद कर देती हैं। और आज कुछ बनाने के लिए सब्जी नहीं थी तो मैंने कहा क्या बनाएं, वही सोच रहे थे, यहाँ पर पूछ भी रहे थे। तो सभी ने फिर बताया कि कुछ भी जब नहीं है तो रोटियाँ सेंक लो और हरा धनिया की चटनी बना लो, क्योंकि आरोही के पापा देरी से आए थे थोड़ा सा, तो बोल तो दिया था कि सब्जी लाएंगे और धनिया की पत्ती भी लेकर आए थे। तो मैंने कहा चलो अब सब्जी बनाएंगे तो देरी हो जाएगी, तो आज हरा धनिया की चटनी बना लेते हैं और रोटी। वैसे तो मोटी रोटी होती तो और भी सभी को पसंद आती। और ये मैंने आज गैस पर ही रोटी पतली वाली बना ली थी। तो यहाँ पर रोटी मैंने बना ली है सारी और चटनी भी हमारी ननद जी पीस कर ले आई हैं। अब खाना लगा देते हैं। और चटनी रोटी भी बहुत ही सभी को पसंद आई थी। हरा धनिया की चटनी थी और रोटियां भी मिल गई थी, पतली थी फिर भी अच्छी लग रही थी। वैसे मोटी होती तो थोड़ा सा और भी अच्छा लगता। और चटनी रोटी सभी लोग आज खाएंगे। कभी-कभी चटनी रोटी भी खानी चाहिए और हमें तो इन दिनों में बहुत ज़्यादा चटनी रोटी पसंद आती है।
आशा करते हैं दोस्तों आज का ब्लॉग आप सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आया होगा। अगर आप सभी को हमारे ब्लॉग पसंद आते हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दिया करें। चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिया करें। मिलते हैं एक अच्छे से वीडियो के साथ में, तब तक के लिए आप सभी को नमस्ते। अपना ख्याल रखिएगा और खुश रहिएगा।